आईपियल में लागातार जबरतस्त प्रदर्शन करने के बाद जहां रिंकू सिंग की वावाही चारों दिशा में हो रही है वहीं अब रिंकू सिंग को लेकर टीन इंडिया की तरफ से भी कुछ ऐसा कह दिया गया है जिसको सुनकर रिंकू सिंग के साथ-साथ उनके प्रशन सक्भी और चमभित रह गए हैं तो ऐसा कर दिया गया है टीन इंडिया की तरफ से इंकूसिंग को लेकर आएए आपको बताते हैं इस वीडियो में दोस्तों आपको बता दें कि आईपियल के सिजन में कोलकाता की तरफ से खेलने वाले रिंकु सिंग ने कोलकाता के लिए कई ऐसे मुकाबले जीते हैं जिसमें कि ये मान कर चला जा रहा था कि यहां से अब कोलकाता का जीत पाना नामम्किन है आपको याद हो तो गुजरात के साथ हो रहे हैं मुकाबले में भी आखरी के 6 गेंदों में 31 रनों की अवशक्ता थे और रिंकु सिंग ने लगातार 5 गेंदों पर 5 चखके जड़ दिये और कोलकाता को जीत दिलाई थी और ऐसे ही कई ऐसे मुकाबले हुए हैं जहां रिंकु सिंग ने आखरी गेंदों तक चले मुकाबले में कोलकाता को जीत दिलाई हैं जिसके बाद अब भार्थे क्रिकेट बोर्ट के तरफ से भी रिंकु सिंग को लेकर कुछ ऐसी खबरें सामने आ रही हैं जिसको सुनकर खुद रिंकु सिंग भी और चम भित रह गये हैं आपक कि उनको चाहने वाले भी इस खबर को सुनकर काफे खुश नजर आ रहे हैं आपको बता दें कि ऐसा पहली बार नहीं है जब IPL में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद किसी खिलाडी को डारेक्ट टीम इंडिया में जगेह मिला हो इससे पहले भी कई ऐसे खिलाडी है जिन को भारती टीम में उनके IPL के प्रदर्शन को देखकर मौका दिया गया है और अभी वो भारती टीम में रहकर लागतार ना सिर्फ अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं बलकि भारती टीम को जीत भी दिलवाने में काम्याभी पा रहे हैं और ऐसे में अब ये देखना दिल्चस होगा कि अगर रिंकु सिंग को भारती टिम में जगे मिलती है, तो वो आने वाले समय में टीम इंडिया के लिए किस तरीके का प्रदर्शन करते हों और क्या वो अपने IPL के सोम को टीम इंडिया में भी वरकरार रख पाते हैं और अगर एसा करने में रिंगु सिंग सफल हो जाते हैं तो ये मान कब चलना च motivator कि उनका स्थान भारती टिं में हमेशा केलिए पका रहने वाला है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या रिंगु सिंग को भारती टीं में इतनी जल्दी जगए मिलना सही है हमें अपने जबाब कॉमेंट में जरूर बताईए और ऐसे ही शांदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लिए हमारे यूटुब चैनल को वेडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें